सुप्रभात बच्चों, आज वर्ग षष्ठ को Sanskrit के ग्यारहवें अध्याय को पढ़ाने जा रहा हूं। आज का विषय है अव्यय प्रकरण। इसकी परिभाषा आपको बताएंगे, इसके उदाहरण आपको बताएंगे, आप इसे स्मरण भी करना है और इसके साथ ही होमवर्क भी इसका तैयार करना है। आप लोग इसके शब्द लिख करके घर पर ही होमवर्क बनाइएगा। तो देखिए, अव्यय किसे कहते हैं? जिनके रूप में कभी परिवर्तन नहीं हो या सभी लिंगों, विभक्तियों और वचनों में जो एक समान रहता हो उसे अव्यय कहते हैं। जैसे जिसे च मने और, च हो गया। उसी प्रकार Sanskrit के कुछ प्रमुख अव्यय इस प्रकार हैं, उसको मैं बता रहा हूं। जैसे है अत्र, अत्र का हिंदी अनुवाद होता है यहां, तो अत्र भी अव्यय है। हिंदी में भी आप यहां भी और कहां, ये सब जो सारे हैं वो हिंदी में अव्यय है, लेकिन उसका मैं Sanskrit करके बता रहा हूं। अपि, अपि मने भी, अति भी अव्यय है। अति का हिंदी होता है अत्यधिक। अघ, अध का हिंदी होता है नीचे। इति, इति का हिंदी अनुवाद ऐसा। इव, इव अव्यय है, इसका हिंदी अनुवाद होता है समान। अभी, अभी का और, च का अर्थ भी और अभी का भी अर्थ। अथ, अथ यानी इसके बाद। अद्य, अद्य माने आज। अचिरात माने शीघ्र। आरात माने नजदीक। अनु का हिंदी पीछे। अधुना अपि माने अब भी, और अधुना का हिंदी अनुवाद इस समय होता है। अद्यैव आज ही। एकदा एक बार। आरात नजदीक। एकत्र को हिंदी में कहते हैं एक जगह। अरे यानी हे। अथ यानी इसके बाद। उच्चैः जोर से।
अन्यत्र दूसरा या अलग, ऊपरी माने ऊपर, इतस्ततः इसका हिंदी अनुवाद इधर उधर होता है। ईसत यानी थोड़ा। इस प्रकार और भी अव्यय है, जैसे कुत्र, कुत्र का अर्थ होता है कहां, खलु का अर्थ होता है अवश्य, च का और, नूनम माने अवश्य, ततः माने तब, पुनः पुनः इसका हिंदी बार बार, तथा का हिंदी अनुवाद वैसा, तत्र वहां, न का न जो अव्यय है इसका हिंदी अनुवाद नहीं होता है। किम जो है अव्यय जो है इसको हिंदी में क्यों कहते हैं। परम है, परम का हिंदी अनुवाद किंतु होता है। पुरतः, पुरतः का हिंदी सामने होता है। पुरा, पुरा का हिंदी अनुवाद पहले होता है। प्रति, प्रति का हिंदी अनुवाद और होता है। अगला है शनैः शनैः, ये भी अव्यय है, इसका हिंदी अनुवाद धीरे धीरे होता है। सहसा यानी अचानक। समम, समम का अर्थ होता है साथ। प्रातः, प्रातः का अर्थ होता है सवेरे। सर्वदा, सर्वदा का अर्थ होता है हमेशा। सह, सह जो अव्यय है इसका अर्थ होता है साथ। पूर्वेशु माने गत काल। चिराय काफी समय तक। परितः, परितः का हिंदी अनुवाद होता है चारों ओर। कदाचित यानी कभी कभी। वही इसका अर्थ हिंदी अनुवाद होता है बाहर। ये सब जो कुछ उदाहरण दिए ये हम अव्यय के उदाहरण दिए। आप लोग इसे स्मरण करें और गृह कार्य के रूप में भी इसे लिखें और इसका अव्यय को लिखकर उसका हिंदी लिखें, उसका अनुवाद अपने से करें। इस प्रकार इसे स्मरण करना आपका होमवर्क है, गृह कार्य है।